बड़वानी जीले के ग्राम बमनाली की ग्रामिनों ने कलेक्टर कारले पहुच कर सचीव और सहायक सचीव के खिलाब कार्यवाही की मांग की है बड़वानी के पाटी विकासखंड की ग्राम पंचायत बमनाली के ग्रामिडों ने आज कलेक्टर कारले में ग्यापन दे कर ग्राम पंचायत के सचिव और सहायक सचिव के खिलाब कार्यवाही की मांग की ग्रामीडों के अनुसार सरपन सचीव और सायक सचीव के द्वारा ग्राम पंचायत में कई घोटालों पर कागजोग पर रिर्मान करके लाखों रुपय का भष्टाचर किया था जिसकी शिकायत ग्रामीडों ने की और जाच में सही पाने पर सचीव को निलंबित कर सायक सचीव की सेवा समापत कर दी थी लेकिन अब ये दोनों वापस ग्राम पंचायत ममनाली में न्यूक तो होकर पंचायत के काम देख रहे हैं जिनके खिलाब फिर से कार्यावेगी मांग को लेकर ग्यापन दिया है बढ़वानी सहतुल कमाउत की रिपोर्ट कुप निर्मान कुवे थे उनमें से मतलब 80-89,000 रुके उनको बिल लागा के रेत का बिल लागा दिया उन्होंने बिल लागा के पैसे निकाल लिये फर्जी बिल लागा के और उनके कुवे पे कुछ भी काम हो निया भी तक फिर तीशही बात 11-117,000-30,000 व इसमें से एक यह दो दिन में मतलब नियुने पूरा रोर था उसको रिपेर कर दिये और एक-इक-दो दूं में पूरा कर दिया ढ लियू जैसे भी लागा यह उन्होंने पूरा पैसे निकालके खा गे उन्होंने बिल लागा के इसके हम शिकात करें थे मतलोग इनको करवाई होना जी है जी मेरा नाम ग्यान सिंग करते हैं हम इसलिए आये थे कि जो ग्राम पंचायत बमनाली में ब्रश्टिजा की खिलाब हमने शिकायत की थी उनके उपर जो सायक सचीव था ये दोसी पाये गए थे सायक सचीव और इसके बावजुद भी जो कायरे अभी पर पेंडिंग पड़े ला है और इनको इनको यहां पर यह काम कर रहे थे जो इस्थान पर वहीं ग्राम पंचायत में वापस ले लिया गया है कि हम उनकी कारवाई चाहते हैं कि कारवाई उनको जो यह मतलब सरकार्य नियम के अनुस निर्मान थे सुदूर सडक थी इननों में मतलब सारा काम मतलब कुछ भी काम नहीं किया लेकिन फरजी भी लगा कि इननने पूरी रासी हडपली हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भूले